दंपत की गता काथा 113 में आती है जो सैसवग्गों में है 113 में पटाचारा ये जो कथा है टाहानी है बच्पन से हम बहुत विक्कुवर विक्कुणों के मुँसे सुनते आ रहे हैं अधिकतर कई कहानी जो बड़ी फेमस है उनका जिक्र होता है पटाचारा है किसा गौत्मी है और भी है मगर पटाचारा की इसलिए कहानी बड़ी फेमस है क्योंकि इसमें दुखो का पहाल टूटा हुआ है इस सावित्ती की कता है सावित्ती में एक बड़ा धनी परिवार रहता था उस धनी परिवार में एक जो परिवार का मुखिया यानि के जो नर्था एक उसकी पत्नी एक उसकी पुत्ती और एक उसका पुत्र जो पुत्री होती है जब वो विभाय के लाइक हुई उसने उसे शादी के लिए बाबाब को बोला। बाबाब आपने पत्नी की यानि जो पुट्रि थी वो इक्षा देखते उए, परभार में पत्नी से सब्बाचित करते उए, उसकी शादी उसने सेवक से कर दिए। मगर सेवक बड़ा खुदार था उसने शादी करने के बाद में कि कहीं यह यह न संदिया कि मैं ने मेरा जो प्यार है वो इसनी है कि मैं इनकी धंदलत की वैसे प्यार कर रहा हूँ उसने सावित्ती को छोड़ दिया और सावित्ती छोड़ against वो सावित्ती के बहार चला गया और उसने कुछ उस धनी सेट से लिया भी नहीं क्योंकि दान दहज की पहले कोई ऐसी पनंपरा रही भी नहीं पूरे भारत में तो अपना मेहनत करना अपना खाना सभी मेहनत करते थे पतनी भी और पती भी कामी ये था काम करने का और कोई कामी नहीं था तो दूर जंगल में जाके उन्होंने अपनी कुटिया बनाई घर बनाया और वहाँ फलफरूट जानवा जंगल जो कुछ इखटा करते थे वही खाते थे यही उनका जीवन चरिया थे तो उसका जो पती था उससे उसका एक बेटा हुआ उसके कुछ समय बाद एक पत्रुस के और हुआ जो थोड़ा छोटा गोद में था उस छोटा गोद में बेटा जैसे ही पैदा हुआ यानि कि अभी दो-चार महने का रहा होगा एक दिन वो जंगल में जब साग सबजी फलफरूट इखटा करना जाता है तो सांप उसको डस लेता है और वो मर जाता है सांप तक घर नहीं आता तो उसको वो घूमने के लिए देखने के लिए जाती है जो उसकी पत्री होती है और देखती है यह तो मरा पड़ा है उस पर दुख का पाहर तूटता है सुबह को वो यह सोच के कि मैं के लिए हैं क्या करूँगी मैं साविती जाती हूँ वहीं मैं रहूँगी अपने माता पिता के पास में बच्चा भी छोटा है और बीच में एक गंगा पड़ती है गंगा का मतलब होता है रिवर यर निदी यानि गंगा सब बार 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 पाली में आता है सारी रिवर जितनी गंगा है जितनी नदिया है उन सब को गंगा ही बोलते है नाम बात में पड़े है तो वो उस गंगा को पार करती है गंगा उतली है कुविए वहाँ जो पानी आता है उतला उतला आता है एसी गंगा नहीं है वहाँ पहराण के बीथ चलती हम तो वो देखती है कि दोनों बच्चों को एक साथ पार कराना मुस्QUIL है क्योंकि बड़ा बच्चा उठाया नहीं जा सकता और गोद में उठाना पड़ाएगा और छोटा बच्चा छोटा है उसे भी गोद में उठाना पड़ाएगा दोनों बच्चों को गोद में उठागे पार नहीं कर सकती है तो वो बड़े बच्चे को वहाँ बैठा के और छोटे बच्चे को लेके जाती है जब वहाँ जाती है पार करती है तो पार करते समय उस छोटे बच्चे को दूसरे पार में पत्तो पे लिटा देती है और दूसरे बच्चे को लेने के लिए जाती है जब वो दूसरे बच्चे को के लिए दिक्टेने जाती है तो देखती है कि जो जो से चिलाने लगी पानी के बीच में थी मजधार में भाग सकती नहीं थी और बाज कहां सुनने वाला था तो उसने दोनों हाथ उसे जैसे होता है बाज को या पक्छी वोड़ाने की मुद्रा होती है ऐसे वो चिलारी थी जो जो से पागल उतरे तो दूसरे तटपे जो बच्चा था उसना समझा के मा बुला रही ही हाथ के सारे से और चलाक बुला रही है और वो मा की तरफ दोड़ा जैसे ही वो पानी में मा की तरफ दोड़ा जो गंगा थी उसको भी बाहा के ले गई इधर बाज ले गया चोटे बच्चे को उधर बड़े बच्चे को गंगा बाह के ले गई और वो खाली हात रह गई पती चला गया सापने डश लिया तीनों उसका परिवार उचड़ गया वो पावलो जैसी सिती में हुई गंगा पार करके साविती के तरफ चलने लगी तो पता चला के साविती सारा उजड़ा पड़ा है महामारी आई हुई है और महामारी से उसका जो परिवार है जो उसका पिता, उसकी जो माता और उसका जो भाई था वो सारे मर गए और सारा सामान खुद्वूत हो गया अब वहाँ कुछ नहीं है ये सुनगे कि उसका सारा परिवार उसका मैका उसका पितार सब्क्रावर वो अकिली रह गई सारे जितनी भी दुख्की वेदनाय थी जितना दुख था सरी में सारा का सारा एक साथ उस पर आगया कहर हो गया और वो उसको जिर नहीं पाई ज्यादा दुख को जिर नहीं पाई आउगाओ जाती आओं उजाती कहीं कोई प्ल मिल गया खाल इया कई पारी मिल बच्चे उस पर इंट और पथर माला करते थे ऐसी साविक्ति में दो त पटा माने होता है वस्त्र होता है और चार माने डालना होता है एक्षन करना होता है यानि कि पट का चार कर दिया पट को डाल दिया वस्तर को उसके उपर डाल दिया चीवर रहा होगा कपड़ा रहा होगा वो डाल दिया उसके उपर तो उसका नाम पटा चारा पड़ गया बात सुनी ध्यान में आई तो थोड़ी सी उसका ज देशना हुई देशना में भगवान बुद्ध ने कहा कि उसका नाम अब पटाचाचारा पड़ गया था पटाचारा दुनिया में कोई किसी के साथ नहीं जाता कोई किसी का दुख में साथ ही नहीं है हर एक व्यक्ति को अकेले ही जाना होता है आज तक ऐसा नहीं हुआ कि जाओंगे जो व्यक्ति आता है ये इसते नाते सम यहीं तक हैं जाना भी अकेला है आना भी अकेला है तू जरा होस करके देख तू कितनी बार रुई है ये पहली बार नहीं रुई है हर भव में हर जनम में हर चक्र में तू रुई है क्योंकि हर जनम जो होता है वो दुख स जो मिर्तु है वो भी दुख है तो ये सब दुख की दुख है और तो कब से दुख को ढो रही है जरा होस कर इन दुखों से मुक्ति हो इन दुखों से मुक्ति पा ऐसा उसको देशना देके धी दिरे उसको होस आता है होस आने के बाद में फिर वो दिकुमी संग में सामिल होत इस सब के रिजन हैं, इस सब के कारण हैं, ये सब हेतु वाद में आता है, डिपेंडेंट ओरिजनेशन है, कौज एंड इफेक्ट है, हर रहत का और हर जनम का एक कारण है, उस कारण का एक तरीका जो भगवान बुद्ध ने बताया है, वो पताते हैं कि देख कैसे ये काम करता है, उसको पटिचे समुद्पाग पढ़ाते हैं, दिखाते हैं, समझाते हैं, जीवन दिखाते हैं, जीवन का दसन होता है, उसकी आँखें खुलती हैं उसे चक्खु मिलते हैं और वहाँ वो भिकुनी होके अपने जीवन को काटती है और उसके बाद वो पूरा जीवन लोगों की सेवा में और लोगों को धम सिकाने में लगाती है ये जो पटाचारा की कहानी है कहानी कोई भी आपको बदल के सुना सकता है क्योंकि कहानी सब्द सब्द ब्लुकुल वड़ वड़ याद नहीं नहीं परती मगर इसका जो सार है वो यही है तब भगवान बोधी ये गाथा कहते हैं जो गाथा नंबर 113 है यो चे वस सतंग जीवे यानि कि यो चे माने जो चे माने और और जो कोई अगर पूरे सो वर्स तक जीवे कैसे जीवे यो चे वस सतंग जीवे ए पसंग माने पस माने होता है देखना पसना माने होता है विपसना जो सब्द बना है विपसना माने तो होता है गहतना से देखना पसना माने देखना और ए पसंग माने बिना देखे को यानि कि जो देखता नहीं है किसको उदय बयंग उदय बयन यानि उदय और वय को यानि कि जो दुख जो पाप उदय हो रहा है आ रहा है और जो हमारी पुन्य है वो वय हो रहा है खच हो रहा है या जो पुन्य आ रहा है और जो पाप जा रहा है यानि कि जो पाप को पुन्य को आता जाता नहीं देखता है उसका 100 साल तक भी जीना बेकार है किसके मुकाबले यदि कोई सिर्फ एक वार ऐसा जी ले कैसा जी ले पसतो उदेवेंग यानि पसतो यानि देखने वाला उदेवेंग यानि पाप को और पुन्ये को आते जाते देखने वाला अगर एक वार इसको देख ले तो उसका जीवन ज्यादा स्थेष्ट है बसते इसके कि जो कोई 100 साल तक जीए और पाप को पुन्ये को आता जाता ना देखे ये जो उदेवेंग सब्द है उदेवेंग होना ये बड़ा गंबीर सब्द है इसको साधार तरीके से तो हम ये कह सकते हैं कि पाप का आना पुन्ये का आना पाप का जाना पुन्ये का जाना देखना हो देखें कि बड़ा कितना पाप हमने किया कितना देखें मगर देखे कैसे आदमी क्योंकि देखना अगर आता नहीं है तो वो देख नहीं पाएगा और देखने का रास्ता तो practice में है देखना का रास्ता तो विपसना में है क्या उदै होता है और क्या वय होता है कैसे ये आता है कैसे जाता है इसको आप ठीक ऐसे समझ सकते हैं कि आप कहीं किसी के यहां गए और आपने के मन में लाला चाया कि इसका मोबाइल बहुत अच्छा है और इसका मोबाइल चोरी के लिया जाए या इसका ये पैन बहुत अच्छा है पैन चोरी के लिया जाए या इसका ये की रिंग बहुत अच्छा है चावी के चला बहुत अच्छा है ये चोरी के ले जाए जैसे ही ये पाप मन में आता है वैसे ही आपके सरीर में कुछ-कुछ होने लगता है हाथ कापेंगे, आवाज बदल जाएगी, दिल की धड़कन तेज हो जाएगी, आखें लुप-लुप जप-चप करेंगी अब ध्यान चोरी में है, बातों में ध्यान नहीं है, कहीं कुछ और चित में चला है, मन में चला है और जैसे ही आप इस विचार को छोड़ देंगे, कि नहीं मुझे नहीं चोराना है, मैं नहीं चोरी करूँगा तो वैसे ही आप सांत हो जाएंगे, आपका मन सांत हो जाएगा, चित्त सांत हो जाएगा, आपके दिल की धर्णगन ठीक हो जाएगी, आपको सब अच्छाला लगने लगेगा और सामने वाले की आपको बातें भी सुनाई देने लगेगी और आपको चेरे पे स्माइल और देखना हो तो विपसना साधना करनी चाहिए जो एसन गोनकाजी सिखाते हैं एसन गोनकाजी तो अब नहीं है मगर वो प्रेक्टिस भवान बुद्ध की है जो बर्मा के थ्रों यहां आई है वो करें वो बुलकुल सुद्ध है धन्यवार आप सभी से यह निविदन है कि अग बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है आपको छूट है ये सभी कॉपीराइट फिरी हैं आप अपने फेस्बुक पे पेज पे अपने टीटर पे या अपने हंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं तहीं भी चला सकते हैं आप यूटुब पे ब Itspepe आप नाम से चला सकते हैं इसकी लिए इजाजत लें सी मान के चलाए cioè क्योंकि धम सब का है, हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है, या महापुर्सों का है, उन्हें की बात को सलभासा में बताते हैं, हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर, कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूजी आपकी है, धन्यवाद. तुम थियन पी बुद्धं सेनु गच्छामू, दूतियं पी धम्मंग सर्मंग च्छामी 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 साथु, साथु, साथु कामेसं निच्चरविर्मनि सिख्खापदां साधियामी